हेलो मेरे प्यारे दोस्तों तो भाई कैसे हो आप सभी? दोस्तों आज हम खेलने वाले हैं भाई rope hero vice town और यह एक बहुत ही मज़ेदार गेम है। और चलो भैया चलते हैं सिटी के अंदर और हमारे टिप्सन दादा का फ़ोन आया यार, पता नहीं उनको क्या दिक्कत है। तो यार हम लोग चलते हैं टिप्सन दादा के पास पहले और जल्दी से हम लोग चलते हैं और सामने ही हमारे टिप्सन दादा का घर है। और यह देखो भाई रोप हीरो यार कैसे चल रहा है, मतलब भाई ऐसे तो यह कई सालों में वहाँ पहुँच पाएगा। और चलो यार इसको लात मार कर देखते। ओ भाई कितनी खतरनाक लात है भैया, बिजली का खंभा एक ही लात में पट गया भैया, जमीन से उखड़ कर यार बहुत दूर जाकर गिरा। तो भाई चलो, ओ भाई मतलब यह गाड़ी वाला कहाँ जा रहा है यार। चलो इस गाड़ी वाले को भी एक लात धरकर देखते हैं इसके साथ क्या होता है। ओ भाई क्या कमाल की लात है भैया, और यार इसको लात मार कर तो मजा आ गया भैया, कितनी ज़बरदस्त पावर है यार इसकी लात के अंदर। और ये रहे हमारे टिप्सन दादा। अरे टिप्सन दादा क्या बात है, क्यों इतना परेशान दिख रहे हो? टिप्सन दादा अपनी परेशानी बताइए, हम उस परेशानी को दूर करेंगे।
अरे रोप हीरो अभी बॉस का फोन आने वाला है और ले फोन आ भी गया। हाँ बॉस बोलिए। अच्छा ऐसा क्या? रोप हीरो भाई एकदम कतई गजब हो गया, बॉस के घर में चोरी हो गई और उन्होंने चोर को पकड़ने का जिम्मा तुझे दिया है।
अच्छा कौन है वह गुंडा बदमाश जिसने बॉस के घर में चोरी की है? तो अभी उसकी बैंड बजा देता हूँ और अभी देखता हूँ उस गुंडे बदमाश को। और ये रहा वह गुंडा बदमाश जिसने बॉस के घर में चोरी की है। अरे रुक जा चोर उचक के, हमारे बॉस के घर में चोरी की है, आज तेरे को बताता हूँ। ले एक लात खा पहले तो तू, और एक और लात खा भैया, अभी तो एक लात, ओ भाई बच गया यार अब की बार तो। चलो भाई बच के कहा जाएगा, आज तेरी खैर नहीं है, आज तुझको हम बहुत तगड़ी मार डालेंगे। और भाई ये क्या हो रहा है यार, मतलब ये ऐड कहाँ से आ रहा है? और चल भाई इस ऐड को जल्दी से क्लिक करते हैं और उस चोर को पकड़ते हैं। यार चोर कहाँ भाग गया भैया, इस ऐड के चक्कर में तो चोर बहुत ही दूर भाग गया। अरे चोर उचक के रुक जा। ओ भाई फिर इसे क्या हो गया यार। तो भाई इस चोर उचक्के की आज खैर नहीं है। तो चलो भाई अपना हथियार निकालते हैं, यह ऐसे नहीं मानेगा, एक लात खाकर भी यार बच गया। तो यहाँ पर हम लोग पिस्तौल निकालते हैं और इसको जल्दी से शूट भी कर देते हैं। ओ भाई चोर तो बड़ा ही तेज है, और भाई इसके साथ तो पुलिस भी लगी हुई है, पुलिस भी आ गई। ले पुलिस वाले पहले तू ही गोली खा। और चोर आज तो तू बच के कहीं नहीं जाएगा, आज तेरी हम लोग चटनी बना देंगे और सारा रुपया तुझसे बॉस का अपने ले लेंगे, क्योंकि बॉस हमें जान से भी प्यारे हैं और तूने हमारे बॉस के घर में चोरी करके अच्छा नहीं किया। अरे कहाँ जाता है?
रोप हीरो आज तो मुझको नहीं पकड़ सकता, मैंने पुलिस वालों को भी पैसे खिला दिए हैं, आज तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
अच्छा तूने यहाँ पर पुलिस वालों को भी पैसे दे दिए, अब तो तेरी खैर नहीं, अब तुझे मारूंगा मशीन गन से, अब तेरी खैर नहीं है भैया। ओ भाई फिर से भाग गए यार, चोर बहुत ही तेज है भैया, इसके पार तो बहुत ही ज़्यादा एचपी। अरे भाग कर कहाँ जाएगा गुंडे।
अरे रुक जा, मतलब इतनी गोलियां खाने के बाद भी भाई चोर बचा जा रहा है। और पुलिस भी देखो भाई इसकी कैसे रक्षा करने के लिए आ रही है, तो पुलिस भी इसके साथ लगी हुई है। तो मतलब कोई बात नहीं, आज इस चोर के हम लोग बचा देंगे बैंड। और भैया चोर को हमने मार दिया और जल्दी से बॉस का रुपया भी यहाँ पर ले लेते हैं। और हमने बॉस का सारा रुपया ले लिया। और देखो भाई चोर के साथी भी यहाँ पर आ गए और इनकी देखो अभी कैसे बैंड बजाता हूँ मैं। अरे ले ले गंजे, तू भी खा गोली खा गंजे। अरे गंजा नहीं मानेगा, ले ये गोली खा कर ही मानेगा। गंजा मान गया भैया, सभी ढेर हो गए। और भैया पुलिस के तीन स्टार लग गए। पुलिस हमको क्रिमिनल समझ रही है, चोर को पकड़ने के चक्कर में यहाँ पर हम लोग ही क्रिमिनल बन चुके हैं। तो भैया यहाँ से दूर भाग जाते हैं ताकि पुलिस भाई हमको ना पकड़ पाए। और जल्दी से भैया कोई गाड़ी वगैरह पकड़ लेते हैं, तो यही गाड़ी पकड़ लेते हैं। अरे रुक जा रुक जा भाई, ओ भाई मतलब पीछे से कौन इतनी गोलियां मार रहा है यार, भाई इतनी गोलियां कौन मार रहा है यार। ओ भाई देखो तो यार कितनी सारी गोलियां एक बार ही चला रहा है। तो यार हमको लगता है पुलिस का बड़े वाला रोबोट आ चुका है। और ये रहा भैया रोबोट। ओ भाई अब इस रोबोट तेरी खैर नहीं है, अब तो तुझे मार कर ही छोड़ेंगे।
ओए रोपिरो, तो मुझे इन पिद्दी से हथियारों से नहीं मार सकता, यह हथियार तो मेरे लिए एक खिलौना है। अभी देख मैं तेरी कैसे चटनी बनाता हूँ।
बेटा रोबोट आज तेरी मौत आई है, हमारे हाथ तो तू मर कर ही रहेगा। और यार इस रोबोट ने तो हमारी एचपी को बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया है भाई। भाई यहाँ से तो भागना पड़ेगा। अभी देखो भाई यह गोलियां अंधाधुंध चला रहा है, तो जल्दी से यहाँ से भाग जाते हैं। और बॉस का रुपया भी यार बॉस को वापस करना है। पहले हम लोग चलेंगे टिप्सन दादा के पास। और भाई यार मतलब इस कतई एकदम भाई इस रोबोट ने तो यार देखो एचपी का एकदम से जीरो बना दिया था भाई। तो यार चलो कोई बात नहीं, एचपी थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे रिकवर हो जाएगी। और जल्दी से भैया टिप्सन दादा का घर देख लेते हैं, टिप्सन दादा का घर कहाँ पर है। तो यार यहाँ पर तो हमसे टिप्सन दादा का घर ही हम लोग भूल चुके हैं। तो यार चलो टिप्सन दादा का घर देख लेते हैं भैया, टिप्सन दादा का घर कहाँ पर है। अभी हम लोग देख लेते हैं भैया टिप्सन दादा का घर कहाँ पर है। तो चलो यहाँ पर जल्दी से मैप खोलते हैं और मैप के अंदर देख लेते हैं टिप्सन दादा का घर कहाँ पर है। तो टिप्सन दादा के घर पर मार्किंग कर लेते हैं ताकि हमको वहाँ पहुँचने में आसानी रहे। और चलो भैया यहीं पर टिप्सन दादा का घर है, तो जल्दी से भैया इस बिल्डिंग से अब नीचे भी उतरना पड़ेगा। और यह सारा रुपया जो हमने उस चोर उचक्के बदमाश गुंडे से लिया है ना, तो इसको दे देते हैं टिप्सन दादा को। और टिप्सन दादा इस रुपये को पाकर बहुत ही खुश होंगे, क्योंकि यार बॉस का पहला काम था, तो इस पहले काम को कर कर हमको भी मज़ा आ गया। और पुलिस वालों से भी हमने यहाँ पर बहुत पंगा लिया और सभी स्टार अब हट चुके हैं। तो जल्दी से भैया कोई गाड़ी भी यहाँ पर हम लोगों को पकड़नी पड़ेगी, जब भी हम लोग इस लोकेशन पर पहुँच पाएंगे। और ये रही गाड़ी, तो जल्दी से इस गाड़ी के अंदर हम लोग बैठ लेते हैं और अब चलते हैं भैया हम लोग टिप्सन दादा के पास। और टिप्सन दादा को देखते हैं टिप्सन दादा हमको अगला मिशन क्या देते हैं। और भैया मतलब यह गाड़ी तो बड़ी ही यार धीरे धीरे चल रही है, बैलगाड़ी है या गाड़ी, तो यार इसका कुछ पता नहीं है क्या चीज़ है। तो यार चलो इसको ही लेकर के जाना पड़ेगा, चाहे बैलगाड़ी हो चाहे गाड़ी हो, मतलब जाना तो इसको ही लेकर पड़ेगा। तो यार भाई मतलब रेड लाइट है आगे, तो भैया रेड लाइट हमको नहीं दिखती, तो यार हम लोग चलेंगे अब आगे ही। तो यार रेड लाइट होने पर भी हम लोगों ने यहाँ पर बिजली के बहुत सारे खंभे तोड़ दिए।
भाई टिप्सन दादा का घर किधर रह गया यार? मतलब भाई लगता है टिप्सन दादा का घर हम लोग भूल चुके हैं। तो यार चलो फिर भी चलते हैं आगे ही, शायद हम लोगों को टिप्सन दादा का घर आगे ही मिल जाए। और भैया टिप्सन दादा का घर तो आगे ही है, अब हमको शायद लोकेशन धीरे धीरे याद आ रही है। और यह रहा हमारा हॉस्पिटल और यहीं पर टिप्सन दादा का घर भी है। तो जल्दी से हम लोग अब आ चुके हैं टिप्सन दादा के घर पर। और भैया लो, ये हम लोग आ गए टिप्सन दादा के घर के पास। और भैया सामने ही हमारे टिप्सन दादा का घर है, तो जल्दी से हम लोग टिप्सन दादा के पास पहुंच जाते हैं। ओ भाई हमारी गाड़ी को क्या हुआ यार, यह कैसे रुक जाती है। और सामने ये रहे हमारे टिप्सन दादा। तो भैया टिप्सन दादा आपका घर ढूंढने में तो बहुत ही ज़्यादा, ओ भाई यार टिप्सन दादा ही मर गए भैया, अब पैसा किसको देंगे यार। भाई टिप्सन दादा यार भाई कैसे मर गए यार। तो टिप्सन दादा तो थोड़ी देर में फिर से जिंदा हो जाएंगे। तो यार रुपया जो भी हम लोग लाए हैं बॉस का, वह टिप्सन दादा के घर के पीछे वाली खिड़की से टिप्सन दादा के घर के अंदर रख देते। और पुलिस वाला तुम्हारी बैंड बजा दूंगा आज, तुम भाग जाओ यहाँ से। और चलो यार यह रुपया टिप्सन दादा के घर के पीछे रख देते हैं, पीछे नहीं रखेंगे, उनके विंडो के अंदर से अंदर डाल देंगे ताकि टिप्सन दादा जब भी जिंदा हो यह रुपया उनको मिल जाए। और हमने यहाँ पर सारा रुपया टिप्सन दादा के घर के अंदर रख दिया है। अब वह देखकर इस रुपये को बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे। तो भाई इस मिशन को करके तो मज़ा ही आ गया। और दोस्तों वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताइए आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। और अगर आप लोग रोप हीरो के और भी पार्ट देखना चाहते हैं तो वह भी कमेंट बॉक्स में बताइए। तो भैया अभी हम लोग चलते हैं अपने घर पर और यहाँ पर एक रोप मार लेते हैं। और ये रोप तो यार किसी बैनर के ऊपर लग गई और बैनर ही उखड़ कर हमारे हाथों में आ गया। तो जल्दी से इस ऊंचे वाली बिल्डिंग पर चढ़ जाते हैं और देख लें यार हमारा घर कहाँ पर है। और भैया चलो यार आज के वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा ही अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो यार वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको ऐसी ही धमाकेदार और मज़ेदार वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।